Hallo DLG Familie, na wie geht's? इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Personal Pronouns और इनकी इतनी ट्रेनिंग करेंगे कि एंड में आपके डोले शोले तो निकल ही आएंगे। Los geht's। सबसे पहले आउटलाइन देख लेते हैं। हम बात करेंगे Personal Pronouns की कि इनको कहाँ किस तरह से यूज़ करना होता है। उसके बाद हमें ये भी सीखना होगा कि वर्ब्स को उनके केसेस के साथ किस तरह से याद किया जाता है। जो चीज़ें शुरू के पार्ट में आप सीखेंगे उसके बाद उसकी Practice करेंगे एक Hören का टेक्स्ट सुनकर। फिर कुछ ऐसी टिप्स दी जाएंगी कि किस तरह से आप अपनी वर्ड्स को, वोकेबलरी को बढ़ा सकते हैं। और आखिर में होंगे कुछ End Remarks. तो सबसे पहले ये देख लेते हैं कि Personal Pronouns होते क्या हैं। जब आप German Learning स्टार्ट करते हैं तो आपकी नज़र से ये सारे वर्ड्स गुजरते हैं, जैसे कि mich, mir, dich, dir, sie, ihnen, ihn, ihm, sie, ihr। तो आपका दिमाग सोचता है कि ये हैं क्या। सबसे पहले तो इनके टेबल को आपको याद करना होता है, उसके साथ साथ इन सभी के मीनिंग्स को भी हमें याद करना होता है। तो याद करने के बाद हमें और ये चीज़ सीखनी होती है कि इनको हम किस तरह से यूज़ करें, और ये भी तो देखना है कि किस तरह से ही नहीं बल्कि कब कब इनको यूज़ हम कर सकते हैं, क्योंकि इन्हीं के साथ तो हम सेंटेंसेस बना पाएंगे। तो आगे जाने से पहले एक ज़रूरी बात बताती चलूँ, वो ये कि इन सभी Personal Pronouns को सही से याद करना और यूज़ करना बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और ये ग्रामर का एक ज़रूरी हिस्सा है। इनके बगैर हम सेंटेंसेस ना बना पाते हैं और ना ही समझ पाते हैं। तो अब हम इनका यूज़ देख लेते हैं एक वर्ब को इस्तेमाल करके, जो कि है besuchen, जिसका मतलब होता है विज़िट करना, किसी को मिलना, मिलने के लिए जाना। इसको हम डिफरेंट एग्जाम्पल्स के साथ समझेंगे, जैसे कि पहली है sie besucht mich। Besuchen की फॉर्म देखकर हमें आइडिया हो जाता है कि इस sie का मतलब है शी, कि वो लड़की मुझे विज़िट करती है। उसके बाद है sie besuchen mich। अब ये sie दो तरह से हो सकता है, इसका एक मतलब दे हो सकता है और एक you formal आपके मतलब में। तो या तो वो सभी मुझे विज़िट करते हैं या फिर आप मुझे विज़िट करते हैं।
अगर क्वेश्चन बनाना हो तो कुछ इस तरह से हो जाएगा, Wann besuchen Sie mich, आप मुझे कब विजिट कर रहे या रही हैं। दूसरी एग्जाम्पल है Wann besuchen Sie mich, वो सब मुझे कब विजिट कर रहे हैं। तो यहाँ से आपको पता चल गया कि जब भी कैपिटल होगा तो इसका मतलब आप होगा, और अगर स्मॉल के साथ वर्ब की ये वाली फॉर्म लगे तो वो हमेशा दे होता है। और अगर शी की बात की जाए तो उसके साथ हमेशा वर्ब की एंडिंग टे की होती है। तो इस तरह क्वेश्चन हो जाएगा, Wann besucht sie mich, वो मुझे कब विजिट कर रही है। इसी तरह कुछ और एग्जाम्पल्स हैं कि आपने सोचना होता है कि कोई भी वर्ब अपने बाद Akkusativ लेगा या Dativ लेगा, जैसे कि besuchen, ich besuche ihn या फिर ich besuche ihm, I visit him, और इसका मतलब भी हिम है लेकिन Dativ केस में। इसी तरह er besucht mich, वो मुझे विजिट करता है, या फिर er besucht mir, वो मुझे विजिट करता है। इन दोनों में से कौन सी सही है और कौन सी गलत, सोचें। तो पहली दोनों एग्जाम्पल्स बिल्कुल ठीक हैं। क्यों? क्योंकि besuchen अपने बाद Akkusativ केस को फॉलो करता है और ये दोनों गलत हो जाएंगी क्योंकि ये Dativ के pronouns यूज़ हुए हैं। तो इससे हमें क्या पता चला कि जब भी हमने वर्ब्स को यूज़ करना है हमें उसके केस का आइडिया होना चाहिए। इसकी हम डिटेल के साथ बात आगे जाकर करेंगे। कुछ लास्ट एग्जाम्पल्स हैं, ich besuche sie, या तो इसका मतलब है मैं उस लड़की को विज़िट करती हूँ या फिर मैं उन सब को विज़िट करती हूँ। और आखिरी है ich besuche sie, और इससे हमें पता चला, जैसे हमने ऊपर बात की थी कि इसका मतलब आप है तो मैं आपको विज़िट करती हूँ। अच्छा, इस स्लाइड को देखकर आपको ये तो नहीं आइडिया हो रहा कि मैंने क्यों इतनी एग्जाम्पल्स घुमाई हैं जी के इर्द गिर्द? वो इसलिए क्योंकि इस जी को सही से पहचानना और इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी है। ये जी हमारे जर्मन लैंग्वेज को आसान भी कर सकता है और यही मुश्किल भी बना सकता है अगर हम इसको सही से समझकर ना इस्तेमाल करें तो। तो सबसे पहला पॉइंट, किस तरह के कितने जी हैं आपने ये याद करना है। तो अब हम Personal Pronouns का टेबल देख लेते हैं, जो कि ये रहा। इसको जस्ट मैं एक बार बोल के बता देती हूँ, घर में इसको आपने याद करना है और याद करने के बाद क्या करना है ये हम आगे चल के देखते हैं। जैसे कि ich, mich, mir, du, dich, dir, er, ihn, ihm, Sie, sie, ihr, es, es, ihm, wir, uns, uns, ihr, तुम सब ना, euch, euch। और sie, sie Akkusativ में भी वैसा ही रहता है और Dativ में बन जाता है Ihnen और Ihnen। और ये जो आप वाली फॉर्म है इसको हम Dativ में भी आई कैपिटल के साथ इस्तेमाल करेंगे। तो इस जो टेबल है देख के आपको आइडिया हो गया होगा कि मैंने इसको कलर्स में इसलिए मार्क किया है ताकि आपको बताया जा सके कि किन दो दो केसेस में इनकी फॉर्म सेम रहती हैं, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन जो अलग अलग हैं उनको तो आपको याद करना ही होगा। ये बात भी है कि बाकियों को भी तो ज़ाहिर बात है याद करना ही है, राइट। तो सबसे पहला काम आपका क्या है कि आप Personal Pronouns के टेबल को अच्छा रट्टा मार लें। तो उससे अगला स्टेप ये होगा कि जब आप वर्बों को याद करें तो ये भी याद करें कि किस वर्ब के बाद कौन सा केस आता है। जैसे कि यहाँ पर एक छोटी सी लिस्ट दी गई है उन वर्बों की जो कि अपने बाद Akkusativ केस लेते हैं। इनके बारे में मैंने एक और वीडियो में डिस्कस किया था, आप चाहें तो उसको भी चेक कर सकते हैं। उसके बाद कुछ वर्ब्स ऐसे भी होते हैं जो कि अपने बाद Dativ लेते हैं, उनमें से थोड़े से ये रहे। अब आप ऐसे सोचें कि आपने इस टेबल को दिल से याद कर लिया है। अगर कर लिया है तो फिर इस वीडियो को आगे देखें, क्योंकि अगर आप आगे देखते जाएंगे और ये टेबल आपको याद ना हुआ तो फिर थोड़ी सी गड़बड़ी हो सकती है। तो इसलिए जब आप ये याद कर लें तो फिर इस वीडियो को आगे आप देख सकते हैं। तो जो Akkusativ लेने वाले वर्ब्स थे उनमें से एक हम ले लेते हैं fragen, जिसका मतलब है पूछना, सवाल करना। तो प्रेजेंट टेंस में ये उसकी फॉर्म्स होती हैं। Ich frage, मैं पूछता या पूछती हूँ। Du fragst, तुम पूछते या पूछती हो। Er, sie, es का मतलब है he, she, it fragt। Wir fragen, हम पूछते हैं। Ihr fragt, तुम सब पूछते हो। और sie, sie fragen, दे और आप पूछते हैं या पूछती हैं। तो ये नोट करें कि मैंने यहाँ पर सिर्फ दो ही लाइंस दी हैं, एक नॉमिनेटिव और एक Akkusativ की। तो अब हम देख लेते हैं कि fragen verb को लेकर हम इन दोनों के साथ कितने सारे सेंटेंसेस बना सकते हैं, उनमें से कुछ की एग्जाम्पल्स, जैसे कि Ich frage dich, मैं तुमसे पूछती हूँ। Du fragst mich, तुम मुझसे पूछते हो।
Sie fragt mich, वो मुझसे पूछती है। जैसे कि हमने बात की थी कि जी की फॉर्म जो शी वाला है वो बिल्कुल अलग होती है, इसको हमें याद रखना होता है। उसके बाद फिया है, er fragt sie। अब ये जी दो तरह से हो सकता है, या ये वाला जी हो सकता है या ये वाला। तो ये डिपेंड करेगा, जब आप टेक्स्ट पढ़ेंगे ना तो उसमें सारा आपको समझ आ जाएगा। इसमें हम इसके दोनों मतलब ले सकते हैं कि वो लड़का पूछता है उस लड़की से या वो पूछता है उन सब से। उसके बाद आखिरी एग्जाम्पल है wir fragen euch, हम पूछते हैं, सवाल करते हैं तुम सबसे, क्योंकि ihr Akkusativ में euch में बदल जाता है। आगे जाने से पहले मैंने कुछ ऐसे वर्ब्स की जो कि अपने बाद Accusativ केस लेते हैं, उनके टेबल्स दिए हैं प्रेजेंट फॉर्म में उनकी कॉन्जुगेशंस के। उसमें से पहला है besuchen, treffen, kennen, verstehen, abholen, टूट के लगता है। तो इनकी आप वीडियो को यहाँ पर रोक कर Practice कर सकते हैं और आपके लिए मैंने Personal Pronouns का भी टूटा हुआ टेबल दिया हुआ है। जहाँ तक बात रही टूटे हुए वर्ब्स की, तो उसमें क्या होता है कि बीच में आप लगाएंगे pronouns और अब ये जो जो भी एलिमेंट्स टूट के एंड पर जाते हैं वो एंड पर लगा करेंगे। तो इसमें जैसे हो जाएगा मैं तुम्हें पिक कर लेती हूँ या करती हूँ, तो ich hole dich ab, इस तरह करके इसकी एग्जाम्पल्स बनती हैं। तो इसको यहाँ पर पॉज करके आप बहुत ढेर सारे सेंटेंसेस बनाकर Practice कर सकते हैं। इसी तरह वो वर्ब्स जो कि अपने बाद Dativ लेते हैं, जो कि ये हैं, उनमें से एक मैंने ले लिया antworten, जिसका मतलब है जवाब देना, और ये अपने बाद Dativ केस लेता है। तो इसका ये रहा present forms: ich antworte, du antwortest, er sie es antwortet, wir antworten, ihr antwortet और sie sie antworten। ये टेबल को आपको याद करना तो ज़रूरी है, लेकिन उसके साथ साथ जो चीज़ बहुत ज़रूरी है वो ये कि इन वर्बों की सभी फॉर्म्स को भी आप सही से याद करें। और ये शुरू से ही स्टूडेंट्स को आदत होनी चाहिए A one A two level पर कि वर्ब्स की सही फॉर्म्स के साथ सेंटेंसेस बनाया करें, तभी वो सही जर्मन बोल पाते हैं। इसी तरह मैं भी अपने स्टूडेंट्स के साथ काफ़ी सारी Practice करती हूँ, डिफरेंट फॉर्म्स उनसे बुलवा बुलवा कर, ताकि उनको फॉर्म्स भी याद हो जाएं और उनके सही से सेंटेंसेस बनाने भी आ जाएं। तो कुछ एग्जाम्पल्स antworten की हैं। Ich antworte dir, मैं तुम्हें जवाब देती हूँ। Du antwortest mir, तुम मुझे जवाब देते हो। Sie antwortet mir, वो मुझे जवाब देती है। Er antwortet ihr, वो लड़का उस लड़की को जवाब देता है। और आखिरी है wir antworten euch, हम तुम सबको जवाब देते हैं। अगर एक एग्जाम्पल हमने इस तरह की बनानी है कि the female teacher answers me, lady teacher मुझे जवाब देती हैं, तो हम कैसे बनाएंगे ये आप मुझसे कमेंट सेक्शन में शेयर कीजिएगा।
जैसे हमने पहले वर्ब्स की बात की थी, इसी तरह यहाँ पर आप रोक कर इन Dativ में यूज़ होने वाले वर्ब्स की Practice कर सकते हैं सेंटेंसेस बना बना कर। उसमें से फर्स्ट है helfen, मदद करना, danken, शुक्रिया करना, glauben, यकीन करना, gratulieren, मुबारक देना और fehlen, miss करना। ये इनकी सभी की फॉर्म्स हैं। ये याद रखिएगा कि कुछ रेगुलर वर्ब्स होते हैं, कुछ इरेगुलर वर्ब्स हैं। Helfen एक ऐसा वर्ब है जो कि इरेगुलर होता है, तो इसलिए इसकी do और या एस की फॉर्म चेंज हो जाती है। तो इसी तरह ये सभी को आप यूज़ करके डिफरेंट सेंटेंसेस बना सकते हैं। अब बारी है जो अब तक चीज़ें हमने सीखी थी उनकी Practice करने की, Hören का एक टेक्स्ट सुनने की। टॉपिक हमारा Einkaufen है और इससे रिलेटेड टास्क ये रही। Nummer eins, kann ich helfen? Zwei, ich hole das Kleid für. Drei, nein, das gefällt nicht. Rot steht nicht. Fünf, das steht bestimmt gut. Sechs, es passt. Und ich nehme. यहाँ पर आप नोट करें कि जब भी आप अपने लेवल के वर्ब्स याद करते हैं तो वर्ब्स को टेक्स्ट में देखकर, Hören में सुनकर ही आप पहचान सकते हैं कि वो अपने बाद कौन से केसेस लेते हैं और साथ-साथ उनको याद कर सकते हैं। अब बारी है ऑडियो को सुनने की।
Kann ich Ihnen helfen?
Ich hätte gern dieses Sommerkleid in Blau mit gelben Pünktchen.
Welche Größe haben Sie?
Größe 40.
Einen Moment bitte. Ich hole das Kleid für Sie. Entschuldigung, aber wir haben das Kleid in Ihrer Größe nicht mehr in Blau und Gelb, nur noch in Rot und Weiß.
Nein, das gefällt mir nicht, danke. Rot steht mir nicht.
Sind Sie sicher? Sie haben braune Haare. Dazu passt Rot ganz gut.
Nein, ich mag kein Rot. Haben Sie vielleicht andere Sommerkleider?
Wir haben dieses Kleid hier mit kleinen Blumen. Es ist blau. Das steht Ihnen bestimmt gut.
Ja, das gefällt mir ganz gut. Kann ich es mal anprobieren?
Ja, natürlich.
Was kostet das Kleid?
75 Euro.
Gut, es passt mir und ich nehme es. Kann ich mit Kreditkarte bezahlen?
Ja, natürlich. Auf Wiedersehen und herzlichen Dank.
यहाँ पर आंसर्स दिए गए हैं। आप मुझे बताइएगा कि आपके कितने आंसर्स ठीक हुए हैं। और जैसे कि आप नोट कर रहे हैं, जो आप फॉर्मल वाले की सारी फॉर्म्स हैं वो मैंने कैपिटल में लिखी हैं, क्योंकि वो सेंटेंसेस में जहाँ भी लगाएंगे उनको हमेशा हम कैपिटल लेटर के साथ शुरू करेंगे। दूसरी बात यह है कि ये ऑडियो जिस वेबसाइट से ली गई हैं वहाँ पर और भी बहुत सारी ग्रामर एक्सरसाइजेज और ऑडियो Practice मटेरियल है। मैं लिंक कर दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप उसको भी चेक कर सकते हैं। अब बारी है ये डिस्कस करने की कि हम अपनी वोकेबलरी को, लफ्ज़ों को किस तरह से बढ़ा सकते हैं। एक चीज़ जो कि हमें शुरू से ही क्लियर होनी चाहिए वो ये कि हमें वर्ड्स याद करने पड़ेंगे। जिस भी लेवल पर हम हैं उस लेवल के मुताबिक हमें उसके वर्ड्स को आना ज़रूरी है। और अगर आप ढूंढ रहे हैं और आपको नहीं पता तो इस चैनल पर पूरी की पूरी प्लेलिस्ट है वोकेबलरी की, जहां पर आपको A1 से लेकर B1 तक वोकेबलरी जो कि टॉपिक वाइज वीडियोस हैं वो आपको मिलेंगी। अगर आपको नहीं पता तो मैं इनको लिंक कर दूंगी, आप चेक कर सकते हैं। और रिसेंटली मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें 100 वर्ब्स दिए गए थे कि वो या तो Akkusativ या फिर Dativ फॉलो करते थे A1 से लेकर B1 तक। उस वीडियो को भी आप चेक कर सकते हैं। इसके साथ साथ मैं आपको कुछ वेबसाइट्स के लिंक्स भी दे दूंगी जिनमें आपको इन दोनों तरह के वर्ब्स के बारे में ढेर सारी लिस्ट्स मिलेंगी। तो जैसे मैं बात कर रही थी कि जिस भी लेवल पर आप हों आपको उस लेवल के वर्ड्स को आना ज़रूरी है, क्योंकि आपको काफ़ी हद तक उस लेवल के वर्ड्स ना आते हुए तो आप किसी भी Hören, Lesen, Schreiben, Sprechen में ठीक तरह से परफॉर्म नहीं कर पाएंगे। जैसे ही आपको ज़्यादा ज़्यादा वर्ड्स आने शुरू हो जाएंगे तो आप इन सभी पार्ट्स को सही से सॉल्व कर पाएंगे। एग्ज़ाम के रेफरेंस से ही नहीं बल्कि रियल लाइफ में ज़ुबान को यूज़ करने के बारे में भी मैं ये बात कर रही हूँ। तो इन सभी लफ्ज़ों को करना हमने क्या है, इनकी लिस्टें बनानी है और उसके बाद इनको याद करना शुरू कर देना है और इनकी तब तक दोहराई करते रहना है जब तक ये कि हमारे जहन का हिस्सा ना बन जाएं। जाते जाते कुछ End Remarks हो जाएं। तो इस वीडियो में हमने पहला स्टेप क्या सीखा कि हमें Personal Pronouns के टेबल को याद करना होगा। और स्टेप नंबर टू ये है कि हमें टेबल को याद करने के बाद डिफरेंट वर्ब्स को याद करना होगा और उनकी लिस्टें अलग-अलग से लिखनी होंगी कि कौन से Akkusativ फॉलो करते हैं और कौन से Dativ। और स्टेप नंबर तीन ये है कि हमें वर्ब्स के साथ-साथ नए वर्ड्स को, वोकेबलरी को भी याद करना होगा ताकि हमें अपने लेवल के मुताबिक वर्ड्स आते हों।
जब इन सभी स्टेप्स को आप फॉलो कर लेंगे, उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता आपकी स्पीकिंग में फ्लुएंसी आती जाएगी और आप आराम से जुमले बनाना और आपको फिर कोशिश भी नहीं करनी पड़ेगी, बल्कि आहिस्ता आहिस्ता आपकी रवानी जर्मन ज़ुबान में आती जाएगी। और इनकी Practice कर कर के एंड तक ऐसा हो जाएगा कि वो फिर आपकी सेकंड नेचर बन जाएगी, आपको बिल्कुल भी एफर्ट नहीं करनी पड़ेगी ये याद करने के लिए कि क्या हेल्फन Akkusativ लेता था या Dativ लेता था, wünschen कौन सा केस लेता था अपने बाद। जब आपने इन सारी चीज़ों को पक्का कर लिया होगा, फिर आपको बिल्कुल भी एफर्ट नहीं करनी पड़ेगी इन चीज़ों को दोहरा कर जुमले बनाने में। ख़ुद ब खुद आपके जहन से सेंटेंसेस बनते जाएंगे और आप उनको फर फर बोलते जाएंगे। तो ये जो मैं अभी बात कर रही हूँ इन स्टेप्स पर जाने की, इनके लिए आपको बहुत सारा टाइम चाहिए हो सकता है और हो सकता है आपको काफ़ी महीने लग जाएं इस लेवल तक पहुँचने के लिए। और सिर्फ महीने ही नहीं, आपको जर्मन ज़ुबान के साथ इन टच रहना पड़ेगा। सौ से ज़्यादा घंटे लगाएंगे इन चीज़ों को याद करने में, रट्टों को पक्का करने में, तभी आपको जाकर ये रिज़ल्ट्स दिखेंगे। तो जर्मन ज़ुबान को फ़रावानी से बोलने के लिए हमें फिर क्या करना पड़ेगा, ये देख लेते हैं। सबसे पहले नए लफ्ज़ों को आपको अपनी कॉपी में लिखना पड़ेगा, उनको याद करना पड़ेगा, हर दिन उनको दोहराना पड़ेगा और इसके बाद फिर उनको असली ज़िंदगी में इस्तेमाल करना होगा। और इन सभी चीज़ों में बेहतरी किस तरह से आएगी? जब आप इनकी Practice करेंगे अपने टीचर या फिर एक जर्मन स्पीकिंग पार्टनर के साथ। अगर आपको नहीं पता कि आपको स्पीकिंग पार्टनर कहाँ मिलेगा, तो रिसेंटली हमारे फेसबुक ग्रुप ने हंड्रेड के मेंबर्स क्रॉस किए हैं। आप उसमें चेक कर सकते हैं, उसको ज्वाइन कर सकते हैं और मेंबर्स से रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि कौन आपके साथ स्पीकिंग की Practice फ्री करना चाहता है। ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे लाइक और कमेंट करके बताइए। अगर इसने आपकी हेल्प की है तो अपने लैंग्वेज लर्निंग फ्रेंड्स के साथ इसको ज़रूर शेयर करें। दोनों चैनल्स के लिंक्स दिए गए हैं, सब्सक्राइब कर लें। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। चीज़।